Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, यह सीरीज नंबर तिरानवे है। एंड दोस्तों, यदि इन सब एग्जाम्स का प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोस सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को डेली बेसिस पे अच्छा बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका भी प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि बाराबती स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है? कटक में। कटक कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में, ठीक है। तो बाराबती स्टेडियम पड़ता है कटक, उड़ीसा में, ठीक है। एंड दोस्तों, भारत में क्रिकेट के अन्य राष्ट्रीय स्टेडियम है, जैसे कि ईडन गार्डन स्टेडियम कहाँ है? कोलकाता में है। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ है? मुंबई में है। नेहरू स्टेडियम कहाँ है? इंदौर में है। फिरोज शाह कोटला कहाँ है? दिल्ली में है। चिन्नास्वामी स्टेडियम कहाँ है? बंगलुरु में है। एम ए चिदम्बरम स्टेडियम कहाँ है? चेन्नई में है। एंड ब्रेबॉर्न स्टेडियम कहाँ है दोस्तों? मुंबई में है। रूप सिंह स्टेडियम कहाँ है? ग्वालियर में है। गुजरात स्टेडियम कहाँ है? अहमदाबाद है। दोस्तों, जैसे कि गुजरात स्टेडियम जो है वो मोटेरा स्टेडियम भी इसको बोला जाता है। यह वर्तमान में विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। इसके पहले एमसीसी था पहले स्थान पे, अब एमसीसी दूसरे स्थान पे हो गया है या प्रथम स्थान पे हो गया है। इसका नाम बदल करके अब नरेंद्र मोदी स्टेडियम हो गया है। नेक्स्ट है ग्रीन पार्क स्टेडियम कानपुर में है। सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में है। इकाना स्टेडियम लखनऊ में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ है? तो कहाँ है? कानपुर में। नेक्स्ट है महात्मा गांधी स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो महात्मा गांधी स्टेडियम तमिलनाडु के सेलम में स्थित है। यह एक क्रिकेट स्टेडियम है। नेक्स्ट है Indira Gandhi stadium indoor stadium कहाँ स्थित है? तो कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है क्रिश्चियन शारीरिक शिक्षा कॉलेज यानी फिजिकल यानी कि Christian college of physical education का आरंभ हुआ कब हुआ? 1932 में, ठीक है। यह उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट है पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल क्या है? जैसे कि दोस्तों भारत और पाकिस्तान दोनों का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। नेक्स्ट है राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। किसके जन्म दिवस पर? मेजर ध्यानचंद, हॉकी के महान जादूगर, महान खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर, ठीक है। इनका जन्म उन्नीस सौ पांच में उनतीस अगस्त को हुआ था, ठीक है। राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है और इसी दिन मेजर ध्यानचंद का जन्मदिन भी मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद वर्ष 1936 के बर्लिन ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान थे और बर्लिन में भारत ने तीसरी बार हॉकी का स्वर्ण पदक जीता था। एंड दोस्तों भारत ने हॉकी में सर्वप्रथम भाग कब लिया था? तो 1928 में। और भारत ने ओलंपिक में भी सर्वप्रथम आधिकारिक तौर पर कब भाग लिया था? तो 1928 एम्स्टर्डम ओलंपिक में। लेकिन दोस्तों ये पूछा जाता है कि भारत ने ओलंपिक में सर्वप्रथम कब भाग लिया? तो 1900 में पेरिस फ्रांस में भाग लिया था, ठीक है। एंड आधिकारिक तौर से भाग लिया था तो 1928 में। हॉकी में सबसे पहले स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति की शुरुआत किस सन में हुई थी? तो किस सन में हुआ था? 1970-71 में, यानी कि वर्ष 1970-71 में भारत सरकार ने खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति यानी स्पोर्ट टैलेंट सर्च स्कॉलरशिप योजना शुरू की, जिसका उद्देश्य उभरते हुए लड़के लड़कियों की प्रतिभा को खेलों में अधिक विकसित करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा में खेल प्रणाली को लाने का श्रेय किसको जाता है? तो किसको जाता है? कार्ल वेल कुक को जाता है, ठीक है। एंड दोस्तों एक होता है कि किंडरगार्टन पद्धति का खोज किसने किया था? तो फ्रॉबेल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम किस समाचार पत्र द्वारा खेल समाचारों को प्रकाशित किया गया था? तो किस समाचार पत्र द्वारा खेल समाचारों को सर्वप्रथम प्रकाशित किया गया था? Pioneer. Option number B correct होगा। जैसे कि दोस्तों इसमें द हिंदू आया था 1878 में, पायनियर आया था 1865 में सबसे पहले, और सबसे पहले इसमें खेल समाचार पत्र को प्रकाशित भी किया गया। एंड नव भारत टाइम्स आया था 1946 में, एंड जनसत्ता आया था 1983 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीचड़ स्नान प्रचलित था। तो कीचड़ स्नान कब प्रचलित था दोस्तों? एथेंस काल में ये प्रचलित था। जैसा कि शारीरिक शिक्षा के इतिहास वाले वीडियो में मैं पूरी डिटेल में बताई हूँ इस सब के बारे में, उस वीडियो को आप देख करके सब कुछ जान सकते हैं। तो कीचड़ स्नान यानी मड बाथ प्रचलित था एथेंस काल में। इसमें साधारण मिट्टी एवं पानी का घोल होता था, ठीक है, यानी कीचड़ स्नान का प्रथा एथेंस यूनान में प्रचलित थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पदार्थों में से किससे मधुमक्खी के डंक का इलाज किया जा सकता है? तो किससे किया जा सकता है? सोडियम बाइकार्बोनेट से किया जा सकता है, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट को बेकिंग सोडा या खाने वाला सोडा भी कहते हैं। इसका रासायनिक सूत्र होता है N A H C O three. ये मधुमक्खी के डंक के विषैले प्रभाव को खत्म करने में भी इसका उपयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का पूर्ण रूप क्या है? तो डब्ल्यू एच ओ का पूर्ण रूप क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना वर्ष 1948 में की गई। कब किया गया? 7 अप्रैल 1948 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना किस वर्ष हुई? 1948 में। कब? 7 अप्रैल 1948 में किया गया। और इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। यह प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुआ था 1948 में, इसलिए 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपील कमेटी की जूरी में शामिल होने चाहिए, तो कितने व्यक्ति? 3 या 5 व्यक्ति शामिल होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्वास्थ्य की संकल्पना अभिकेंद्रित है, यानी डब्ल्यू एच ओ की जो स्वास्थ्य की संकल्पना है किस पे अभिकेंद्रित है? यह अभिकेंद्रित है पूर्ण तंदुरुस्ती के एक अर्थ के रूप में स्वास्थ्य। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। यानी कि दोस्तों इसका परिभाषा था डब्ल्यू एच ओ का स्वास्थ्य की कि स्वास्थ्य शारीरिक, मानसिक व सामाजिक तौर पर पूरी तरह स्वस्थ होने की अवस्था है। स्वास्थ्य का ऐसा स्तर हासिल करना इंसानी जिंदगी का मनोरथ होना चाहिए, जो कि हर व्यक्ति को सामाजिक व आर्थिक तौर पर उत्पादित जीवन जीने के योग्य बनाए। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना वर्ष 1948 में जेनेवा में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का कितना प्रतिशत महासागर, समुद्रों, झीलों, नदियों, नाले और आर्द्र भूमि के रूप में पानी से ढका हुआ है? तो कितना ढका हुआ है दोस्तों पानी से? इकहत्तर परसेंट, यानी 3 भाग पानी से ढका हुआ है, एक भाग ही स्थल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु की गति के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली ऊर्जा कहलाती है। तो किसी वस्तु की गति के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली ऊर्जा क्या कहलाती है? गतिज ऊर्जा, जिसे काइनेटिक एनर्जी बोला जाता है, ठीक है। यानी किसी वस्तु की गति के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली ऊर्जा गतिज ऊर्जा कहलाती है। गतिज ऊर्जा किसी पिंड की वह अतिरिक्त ऊर्जा है जो उसके रेखीय वेग अथवा कोणीय वेग अथवा दोनों के कारण होती है। इसका मान उस पिंड को विरामावस्था से उस वेग तक त्वरित करने में किए गए कार्य के बराबर होता है। यानी काइनेटिक एनर्जी बराबर one upon two M V square. M से तात्पर्य यहाँ वस्तु का द्रव्यमान है और वी से रेखीय वेग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोमैकेनिक्स जिसमें बल की कार्रवाई का विश्लेषण शामिल है, यह वैध रूप से शाखा है, किसकी शाखा है? भौतिकी का। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर शरीर का कोई भाग किसी वस्तु के साथ रगड़ा जाता है तो इसका परिणाम होता है, क्या इसका परिणाम होता है? जलने की संवेदना। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनसाइड ट्रैक इनमें से किसकी आत्मकथा है? इनसाइड ट्रैक इसमें से किसकी आत्मकथा है? कार्ल लेविस का। ठीक है दोस्तों, जैसा कि कार्ल लेविस की ये आत्मकथा है इनसाइड ट्रैक, इन्होंने कुल 10 ओलंपिक पदक जीते हैं, इनमें से 9 स्वर्ण है और एक रजत पदक शामिल है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कार्ल लेविस ने कुल कितने ओलंपिक पदक जीते हैं? तो 10 ओलंपिक पदक जीते हैं, जिनमें से 9 स्वर्ण है और एक रजत पदक है। और इनकी आत्मकथा का क्या नाम है? इनसाइड ट्रैक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोर बाधक है इसलिए निपुणता से हस्तक्षेप करता है, यह कथन किसने कहा है? तो ब्लूम ने कहा है। शोर बाधक है इसलिए निपुणता से हस्तक्षेप करता है, यह कथन ब्लूम का है। अन्य परिभाषाएं हैं, शोर वह अवांछित नाद है जिसमें थकान बढ़ती है एवं स्थितियों में व्यक्ति बहरा तक हो जाता है, इस चीज को कहे हैं हैरेल ने। एंड एक और परिभाषा है, शोर वह ध्वनि है जो व्यक्ति के लिए अप्रिय होती है एवं यह व्यक्ति के सामान्य जीवन को आंदोलित कर देती है, यह कहा है टिप्पन ने। ठीक है, नेक्स्ट है, यौन गतिविधियों पर पुरुषों के में शराब के लंबे समय तक इस्तेमाल का क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसमें यह काम उत्तेजना को रोकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त संबंधों से उत्पन्न सामाजिक रिश्ते यानी वास्तविक और कल्पित और विवाह संयुक्त रूप से क्या कहलाते हैं? नातेदारी कहलाते हैं। ठीक है, किनशिप कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आज हमें भगवत गीता की नहीं बल्कि फुटबॉल मैदान की आवश्यकता है, यह कथन किसने कहा है? इस कथन को कहा है स्वामी विवेकानंद ने। ठीक है, कि आज हमें भगवत गीता की नहीं बल्कि फुटबॉल मैदान की जरूरत है। अन्य परिभाषा है कि शारीरिक शिक्षा की न केवल वर्तमान अपितु भविष्य में भी महान उपयोगिता को देखते हुए रेशियो ने कहा है, रेशियो ने क्या कहा है कि यह शरीर का ठोस गठन ही है जो मन का सही और निश्चित संचालन करता है। यह शरीर का ठोस गठन ही है जो मन का सही और निश्चित संचालन करता है, यह कहा है रेशियो ने। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और बने रहिए मेरे चैनल पे। यदि इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग करना है तो डेली बेसिस पर रह, लगे रहिए दोस्तों, क्योंकि वैकेंसी एक दिन आएगी। इतने डिले वैकेंसी तो होती ही है दोस्तों, एक बार ही आती है, इसलिए आपको पहले से लगने की जरूरत है, क्योंकि बार बार वैकेंसी आती नहीं है और बहुत कम वैकेंसी आती है, तो इसमें पार वही पाएगा जो डेली बेसिस पे अध्ययन करेगा। तो दोस्तों यदि फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका अपडेट आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।